हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं Jaybind Maurya, कला शिक्षक, केंद्रीय विद्यालय दिरांग, अरुणाचल प्रदेश से। दोस्तों, आज मैं आप सबको प्रागैतिहासिक, भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला के बारे में बताऊंगा। और भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला का ये मेरा पहला वीडियो है, तो इसे आप देखेंगे और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपको अच्छा लगेगा तो। तो आइए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला, INDIAN PREHISTORIC PAINTING, इसका जो समय है तीस हजार ईसा पूर्व से पाँच हजार से लेके तीन हजार ईस्वी पूर्व तक। इतिहास का पिता, इंग्लिश में इसे फादर ऑफ हिस्ट्री कहा जाता है। किसे कहा जाता है? हेरोडोटस को। प्रागैतिहासिक या प्राक इतिहास, जिसे अंग्रेजी में प्री हिस्ट्री कहते हैं, ये दोनों एक ही है। मतलब प्रागैतिहासिक या प्राक इतिहास दोनों एक ही है। प्रागैतिहासिक काल किसे कहेंगे? इंग्लिश इसका होता है प्री हिस्ट्री, मतलब प्रागैतिहासिक काल किसे कहेंगे? ऐसा काल जिसमें पुरातात्विक साक्ष्य मिला हो लेकिन लिखित साक्ष्य ना मिला हो, उसे हम क्या कहेंगे? प्रागैतिहासिक काल। आद्य ऐतिहासिक काल, प्रोटो हिस्ट्री, ऐसा काल जिसमें पुरातात्विक साक्ष्य तथा लिखित साक्ष्य दोनों मिला हो लेकिन लिखित साक्ष्य को पढ़ा ना जा सका हो, जैसे हड़प्पा काल। हड़प्पा काल की बहुत सारी चीजें अभी पढ़ी नहीं जा सकी। नेक्स्ट है ऐतिहासिक, जिसे हम हिस्ट्री कहेंगे। ऐसा काल जिसमें पुरातात्विक साक्ष्य और लिखित साक्ष्य दोनों मिला हो लेकिन लिखित साक्ष्य को पढ़ा जा सका हो, जैसे वैदिक सभ्यता। वैदिक सभ्यता में जैसे क्या है, वेद पुराण, ये सब हम पढ़ सकते हैं।
अभी जो हमने बताया प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, अब हम यहाँ उसके छोटे फॉर्म में कैसे हम उसे अच्छे से याद कर सकते हैं उसे हम देखेंगे। जैसे प्रागैतिहासिक काल, तो इसमें क्या होगा, हमने ऊपर जो लाइन है उसमें बताया कि पुरातात्विक साक्ष्य तो मिलेगा यहाँ पे, लेकिन लिखित साक्ष्य भी मिलेगा, लेकिन उसे क्या है, पढ़ा नहीं जा सका है, तो उसे हम प्रागैतिहासिक काल कहेंगे। आद्य ऐतिहासिक काल, इसमें क्या है, पुरातात्विक साक्ष्य मिलेगा और लिखित साक्ष्य भी मिलेगा, लेकिन यहाँ पर भी लिखित साक्ष्य पढ़ा नहीं जा सका, तो ऐसे को क्या कहेंगे, आद्य ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल किसे कहेंगे, पुरातात्विक साक्ष्य मिलेगा और लिखित साक्ष्य भी मिलेगा, लेकिन यहाँ पे लिखित साक्ष्य जो है वो पढ़ा जा सका है। यहाँ पे हमने करेक्ट का निशान लगाया, इसका मतलब पढ़ा जा सका। तो इसमें दोनों चीजें मिलेंगी, लेकिन लिखित साक्ष्य पढ़ा जा सकेगा, उसे हम ऐतिहासिक काल कहेंगे। नेक्स्ट, रॉबर्ट ब्रूसफुट थे। रॉबर्ट ब्रूसफुट कौन थे? ये थे भूगर्भ वैज्ञानिक और पुरातत्वविद। पुरातत्वविद क्या है? इतिहास के बारे में जानकारी देने वाले को पुरातत्वविद कहा जाता है। नेक्स्ट है, रॉबर्ट ब्रूसफुट संबंधित थे। ये किस संस्था से संबंधित थे? जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया नामक एक संस्था थी, उससे ये संबंधित थे। नेक्स्ट, भारत में प्रागैतिहासिक खोज सर्वप्रथम की किसने की थी? रॉबर्ट ब्रूसफुट ने अठारह ईस्वी में तमिलनाडु के पल्लवरम नामक स्थान पर की थी। ये क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर बार लगभग एग्जाम में पूछा जाता है। भारत में प्रागैतिहासिक खोजों का जनक है कौन? रॉबर्ट ब्रूसफुट। भारतीय पुरातत्व विभाग के जनक हैं को ये क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। भारतीय पुरातत्व विभाग के जनक कौन है? अलेक्जेंडर कनिंघम, 1861 में इन्हें बनाया गया था। पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग किसके अंतर्गत आता है? संस्कृत मंत्रालय के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक काल को और किस नाम से जानते हैं? आदि मानव काल, पाषाण मतलब पत्थर काल के नाम से भी जाना जाता है प्रागैतिहासिक काल को। नेक्स्ट दोस्तों, प्रागैतिहासिक काल को तीन भागों में विभाजित किया गया है, डिवाइड किया गया है इसे। पहला पूर्व पाषाण काल, जिसे इंग्लिश में हम मेगालिथिक एज बोलेंगे। इसका जो समय है तीस हजार से लेकर पच्चीस हजार ईसा पूर्व तक। इसमें क्या होगा, पूर्व पाषाण काल में क्या होता था, आखेटक या शिकारी, जो आदिमानव थे वो शिकार करते थे, खाद्य संग्राहक मतलब अपने भोजन का संग्रह करते थे, भोजन को इकट्ठा करते थे। पूर्व पाषाण काल में आग का ज्ञान था मानव को, लेकिन उसका उपयोग कैसे किया जाए उसका ज्ञान उन्हें नहीं था। आग की खोज पूर्व पाषाण काल में हो चुकी थी, लेकिन उसका उपयोग किस तरह से करना है वो उन्हें नहीं पता था। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पूछा जाता है आग की खोज किस काल में हुई, तो आप जरूर याद रखिए इसको, आग की खोज पूर्व पाषाण काल में हुई थी, लेकिन उसका उपयोग उन्हें नहीं आया था। औजार, उनके औजार किस चीज के बने होते थे? स्फटिक या क्वार्टिजाइट के बने होते थे। स्फटिक या क्वार्टिजाइट, यहाँ पर आप याद रखिएगा। क्वेश्चन एक ये भी आता है, पूर्व पाषाण काल के मानव को किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ क्वार्टिजाइट के वो पत्थर प्रयोग करते थे, इसलिए उन्हें क्वार्टिजाइट मानव कहा जाता था। नेक्स्ट, मध्य पाषाण काल, मेगालिथिक एज, जिसका समय है पच्चीस हजार से लेकर दस हजार ईसा पूर्व तक। इसमें क्या हुआ, जो भी पूर्व पाषाण काल में चल रहा था उसमें थोड़ा विकास हुआ। जैसे वो शिकार कर रहे थे, खाद्य संग्राहक थे, तो वो उसी तरह से चल रहा था, लेकिन उनके औजारों में थोड़ा सुधारपन आया, उनके औजार थोड़ा पहले की अपेक्षा अच्छे हुए। इस काल में माइक्रोलिथ और माइक्रोलिथ औजार का प्रयोग हुआ। माइक्रोलिथ का मतलब छोटा, पहले की अपेक्षा जो औजार थे वो थोड़ा छोटे हुए और पहले की अपेक्षा औजार थोड़ा अच्छे बनने लगे। जैसे पहले पत्थर थे तो उसमें उन्होंने डंडे लगा के कुछ प्रयोग किए, इस तरह से दोस्तों। इस काल में उतना ज़्यादा डेवलप नहीं देखने को मिला, लेकिन थोड़ा-थोड़ा से उसमें प्रोसेस चल रहा था। नेक्स्ट जो हमारा है नवपाषाण काल। नवपाषाण काल में बहुत ज़्यादा परिवर्तन हुआ दोस्तों। देखते हैं नवपाषाण काल। नवपाषाण काल को इंग्लिश में नियोलिथिक एज बोलेंगे। इसका जो समय है दस हजार से लेके पाँच हजार या तीन हजार ईसा पूर्व तक। नवपाषाण काल में क्या हुआ, कृषि का खोज हुआ, कृषि का विकास हो गया। कुम्हारकारी का ज्ञान, कुम्हारकारी का ज्ञान मतलब वो चाक पर मिट्टी के बर्तन बनाना सीख गए थे। पहिए का आविष्कार किस काल में हुआ, नवपाषाण काल में। ये दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है। आग के उपयोग की जानकारी किस काल में हुई, नवपाषाण काल में। मतलब खोज तो पूर्व पाषाण काल में हो चुकी थी, लेकिन आग का उपयोग उन्होंने कब सीखा, नवपाषाण काल में। यहाँ पे पशुपालन करना उन्होंने शुरू कर दिया था, मतलब पशु को पालने लगे थे। नेक्स्ट हम देखेंगे और उनके द्वारा जो नवपाषाण काल में पहला पशु वो पाले थे कुत्ता था। मनुष्य द्वारा बनाया गया प्रथम औजार क्या था दोस्तों? कुल्हाड़ी। ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये काफी क्वेश्चन आ चुका है कई बार। मनुष्य द्वारा उगाई गई पहली फसल क्या थी? गेहूं। आदि मानव द्वारा पाला गया पहला पशु कुत्ता, ये काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। मनुष्य ने सबसे पहले तांबे का प्रयोग किया था, मतलब सबसे पहले जो खोजा गया था तांबा, तांबे के बाद कांस्य की खोज हुई थी, तांबे के बाद कांस्य की खोज हुई थी। तो दोस्तों इस तरह से जितना हमने बताया है उसे आप पढ़िए और भी आप अपनी, अपने तरह से बुक को पढ़ सकते हैं। आप जो हम पढ़ा रहे हैं उसे अच्छे से पढ़े दोस्तों। इसके पहले हमने पाँच साल B F A M F A के लिए कोचिंग कराया है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी और भी यूनिवर्सिटी के लिए तैयारी कराया है बच्चों को। और काफ़ी लोग अभी हमारे स्टूडेंट जो हैं वो काफ़ी बी एच यू में पढ़ रहे हैं, शांति निकेतन में पढ़ रहे हैं, दिल्ली में पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों मेरा अनुभव जो रहा है, पाँच साल वहाँ मैंने पढ़ाया, तैयारी करवाया बनारस में बच्चों को, और एक साल मैंने DAV school Dayanand Anglo Vedic school में भी पढ़ाया है, अनपरा सोनभद्र में। तो इस तरह से छः साल मैंने, मेरा एक्सपीरियंस है और एक साल से मैं केंद्रीय विद्यालय दिरांग अरुणाचल प्रदेश में पढ़ा रहा हूँ। तो जो मेरा अनुभव रहा है वो मैं दोस्तों आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ। इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग अच्छे से तैयारी करें, मन से पढ़ें और, और भी जो आपको मटेरियल मिलते हैं उससे भी आप पढ़ें। दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस तरह से मैं लगातार आपको वीडियो बनाता रहूँगा। अभी प्रागैतिहासिक काल पे मैं और भी वीडियो बनाकर आप लोग को शेयर करूँगा दोस्तों। थैंक यू दोस्तों।